हेलो स्टूडेंट्स, अब लाइफ प्रोसेस में एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट सेशन के साथ मैं DEEPIKA RATHOD on MGCI digital platform आपके सामने। अब सबसे पहले चीज़ तो HUMAN DIGESTIVE SYSTEM से रिगार्डिंग क्या-क्या पॉइंट्स हमको पढ़ने चाहिए और क्या-क्या पॉइंट्स एग्जाम में आ सकते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इसलिए अब इस सेशन में बहुत ध्यान से हम पढ़ेंगे parts of human alimentary canal. Human digestive system consist of दो मेन पार्ट होते हैं HUMAN DIGESTIVE SYSTEM के। पहला alimentary canal and second associated digestive glands. अब एलिमेंट्री कैनाल क्या होगा ये पूरा पार्ट्स देखने वाले हैं। एसोसिएटेड डाइजेस्टिव ग्लैंड्स में उनके फंक्शंस क्या होंगे ये देखेंगे। Now the digestive system, जो डायग्राम आपके सामने आने वाला है इसको बहुत ध्यान से देखें, because mouth से लेके एनस तक पूरा एलिमेंट्री कैनाल इंपॉर्टेंट है। ये देखें, अब एक एक पॉइंट मैं आपको बताते जा रही हूं and you will note down. सबसे पहला देखिए, अब ये जितने भी पॉइंट्स आपके सामने दिख रहे हैं, हम चालू होते हैं माउथ से, ठीक। तो सबसे पहले जो एंटीरियर ओपनिंग है वो है माउथ एलिमेंट्री कैनाल की। उसके बाद माउथ के अंदर क्या-क्या चीजें हैं ये देख ले। माउथ में है आपका पहले टीथ, टंग, सलाइवरी ग्लैंड्स की अगर बात करें तो सलाइवरी ग्लैंड्स बेटा बकल कैविटी, माउथ की कैविटी को क्या बोलते हैं, ओरल या बकल कैविटी। उस कैविटी के अंदर नहीं है, they are situated outside the buccal cavity, लेकिन they drain the saliva inside the buccal cavity. तो इसलिए जब हम बात करते हैं माउथ की तो हम पढ़ लेते हैं सलाइवरी ग्लैंड्स और डिटेल में पढ़ेंगे एसोसिएटेड ग्लैंड्स में। जैसे ही बकल कैविटी से एक कॉमन ओपनिंग आएगी जिसको बोलते हैं हम फेरिंग्स, राइट। अब फेरिंग्स के बाद आएगा आपका एक tube like structure oesophagus. Oesophagus opens in, ये दिख रहा है यहां से एक जे शेप्ड ऑर्गन जिसका नाम है stomach. Stomach continues to small intestine, ये आ गया आपका स्मॉल इंटेस्टाइन। स्मॉल इंटेस्टाइन के भी अलग-अलग पार्ट से देखेंगे आगे। Small intestine continues to form large intestine, ये बना दिया। और लार्ज इंटेस्टाइन ओपन्स इनटू ये रेक्टम, टेम्पररी स्टोरेज और एनस।
The opening. अब इसके अलावा जो एसोसिएटेड डाइजेस्टिव ग्लैंड्स हमको दिख रहे हैं वो कौन से हैं? लिवर, लिवर के सिक्रीशन को स्टोर करने वाला गॉल ब्लैडर, पेनक्रियाज, यहाँ पर दिख रहा है ऐसा छोटा सा लीफ लाइक स्ट्रक्चर पेनक्रियाज। तो एसोसिएटेड डाइजेस्टिव ग्लैंड्स में salivary glands, liver, gall bladder, pancreas. तो ये था एक जस्ट एक इंट्रो कि किस तरीके से आपका एलिमेंट्री कैनाल डिवाइडेड है। चलते हैं अब आगे। एलिमेंट्री कैनाल और digestive tract in humans और in man it begins from the anterior opening, जिसको हम माउथ बोलते हैं, और एंड्स एट एनस। तो जितनी भी सारी चीजें हैं ना, ये सब इन दो ओपनिंग के बीच में होंगी, माउथ और एनस। अब इसमें क्या-क्या होगा ये देखिए। बकल कैविटी होगी जो अभी हमने बात की थी, pharynx, oesophagus, stomach, small intestine, large intestine. इस सेशन को प्लीज बहुत ध्यान से बिना किसी डाइवर्शन के देखिए, मेरी रिक्वेस्ट है, बिकॉज टाइम हमारे पास कम है, कंटेंट ज्यादा है। तो buccal cavity, pharynx, oesophagus, stomach, small intestine and large intestine, ये सारी चीजें मिलके बनाती है आपका ह्यूमन एलिमेंट्री कैनाल। नाउ अब एक एक करके देखें। Mouth and buccal cavity, oral cavity, एक सुंदर सा डायग्राम ये देखिए, बहुत ही स्माइली सा स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है। और अब इसमें है क्या देखिए, upper most transverse slit like opening of alimentary canal क्या है आपका माउथ। माउथ क्या है? सबसे आगे ओपनिंग एलिमेंट्री कैनाल की। The mouth is bordered by the movable upper and lower lips. हमको पता है, मैं आपके सामने बोल रही हूँ, you can see the movements of my lips, the upper lips and the lower lips. तो माउथ की ओपनिंग को गार्ड कौन करता है? Upper and lower lips. अब बकल कैविटी हमने बात करी थी, ओरल कैविटी और buccal cavity is the cavity inside the mouth. Teeth, अब सबसे पहला स्ट्रक्चर जो आपकी बकल कैविटी में मिलता है, teeth are hard structures. Teeth कैसे हैं? Hard structures present in the buccal cavity. किस काम आते हैं? स्पेशली डेवलप्ड फॉर मास्टिकेशन। अब बहुत से बच्चों को ये टर्म थोड़ा सा नया लग रहा होगा, लेकिन अब 10th स्टैंडर्ड के हिसाब से आपको प्लीज ये मास्टिकेशन टर्म का यूज करना है। बचपन में हम बोलते थे ना chewing, so chewing is what? Mastication.
देखिए अब ये जो ह्यूमन डेंटल फॉर्मूला है, देखो एक, एक थोड़ा सा बस नॉलेज रखो इसके बारे में, बाकी तो जब आप डिटेल में हमारे पास पढ़ने के लिए आएँगे for NEET examinations, competitive exams, तो फिर हम लोग ये थोड़ा और ज़्यादा डिटेल देखेंगे। अभी सिर्फ आपके टेंथ स्टैंडर्ड के हिसाब से incisor, canine, premolars and molar, हमारे पास चार तरह के दांत हैं, फोर टाइप्स ऑफ टीथ। सबसे पहले तो incisor, then canine, then premolars and then molars, right? So इनका एक छोटा सा डेंटल फॉर्मूला बनता है और इस डेंटल फॉर्मूले को हमको थोड़ा सा स्ट्रेस देके याद रखना है। Teeth of human beings are embedded in the socket of bone. हमारे दांत ना, हमारे ये जॉ बोन्स हैं उसमें धसे हुए हैं, फर्मली अटैच्ड है, फिक्स्ड है। तो ऐसे डेंटिशन को हम क्या बोलते हैं? थीकोडोंट डेंटिशन। मतलब हमारे जो टीथ है they are embedded in the jaw, ये जो जॉ बोन है ना इसमें धसे हुए हैं। सिंपल सा टर्म याद रखना है। नाउ ह्यूमन डेंटिशन फॉर्मूला क्या है? टू वन टू थ्री। अब ये किसकी बात करी इन्होंने? Total number of teeth in the upper jaw is sixteen, total number of teeth in the lower jaw is sixteen. मतलब ये जो दिया है ना, ये फॉर्मूला है हाफ अपर जॉ का। अगर मैं पूरा डेंटल फॉर्मूला लिखना चाहूं तो हो जाएगा two one two three upon two one two three, लेकिन इंटू टू करोगे, अरे भाई ये तो हाफ जॉ का ही डेंटल फॉर्मूला है, तो half upper jaw half lower jaw into two कर दोगे तो पूरे माउथ बकल कैविटी के अंदर डेंटल फॉर्मूला एडल्ट का। तो टोटल दांत कितने हो जाएँगे? थर्टी टू। एडल्ट की बात कर रहे हैं। सो याद रखना total teeth in human adult dentition is thirty two. Now the dental caries, आप में जो टेक्स्ट बुक एनसीईआरटी उसने एक छोटी सी एक्टिविटी मान लो दे रखी है रिगार्डिंग द डेंटल कैरीज कि टूथ डीके किस कारण से होता है और आप कैसे उसको ओवरकम कर सकते हैं। सो डेंटल कैरीज और टूथ डीके बिगिंस व्हेन बैक्टीरिया, नाम ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बस ये याद रखिए कि बैक्टीरिया का इन्फेक्शन है, grow on the food particle, specially किस पे? Sugar sticking on the teeth. मतलब आपने कोई स्वीट सी डाइट खाई और वो शुगर्स या शुगर पार्टिकल आपके दांतों पे चिपक गए और फिर उसके ऊपर ग्रो करने लगे बैक्टीरियाज, जिसके कारण से एसिड इज प्रोड्यूस्ड। अब एसिड निकालने लगे बैक्टीरियाज और वो एसिड क्या करता है? आपके दांतों को खराब। It is responsible for Demineralisation of the enamel. ये जो वाइट शाइनी टीथ्स दिख रहे हैं ना, ये किस कारण से दिख रहे हैं? इनेमल के कारण। अब वो इनेमल से क्या हुआ, ये जो बैक्टीरिया ने एसिड रिलीज करा उसने धीरे धीरे इनेमल को डिग्रेड करने लगा। फिर आपका जो दांत है वो इतना शाइनी नहीं रहेगा जैसा अभी है। So the bacterial colonies grows और क्या बनाता है वो? डेंटल प्लेक। तो ये थोड़ा सा चीज याद रखनी है आपको, as far as far as the passage like questions are concern, मतलब कॉम्प्रिहेंसिव बेस्ड क्वेश्चंस जो आपके बोर्ड एग्जामिनेशंस में आते हैं, तो इस इस टॉपिक से रिलेटेड आ सकता है question. Now it leads to pulpitis. Pulpitis मतलब इन्फेक्शन, जो पल्प कैविटी है उसका इन्फेक्शन करवा सकते हैं। और आप कैसे इससे बच सकते हो? रेगुलर ब्रशिंग, बिकॉज जब आप ब्रशिंग करते हो तो टूथपेस्ट में होते हैं बेसिस, और उस बेस से ये एसिड आपके दांतों के ऊपर जो जम गया है वो न्यूट्रलाइज होता है and your teeth becomes clean. Now tongue, tongue बहुत इंपॉर्टेंट है। हाँ मैम जानते हैं हम, टंग का इंपॉर्टेंस तो हम हमसे हम हमसे ज़्यादा और कौन जान सकता है। तो tongue is a muscular organ, बहुत काम की है। क्या करती है? Triangular shape, fleshy muscular organ, हड्डियां नहीं है इसमें, राइट। It has projections. अब इन पैपिले का काम क्या है? इन पैपिले के ऊपर होते हैं टेस्ट बड्स। आपको हर चीज का जो भी आप खाते हैं, आपकी फेवरेट डिशेस, उसका टेस्ट आता है। तो किस कारण से आ रहा है? पैपिले के कारण से। So papillae are responsible for the taste buds. अब एक जनरल सा फंक्शन देख ले हम लोग टंग का। The tongue acts as a universal toothbrush. अब एनिमल्स होंगे, अब टाइगर है, डॉग्स है, अब वो तो बेचारे पेस्ट या टूथब्रश नहीं करने वाले ना, तो उनके लिए tongue acts as a universal toothbrush. मतलब वो उनके डेंटल कैरीज जो भी डिपोजिशंस है उसको कैसे रिमूव कर सकते हैं? टंग की मदद से। और इम्पोर्टेंट फंक्शन हमारे लिए, it helps in mixing of food with saliva, taste detection, deglutition. ये थोड़ा सा टर्म टफ लग रहा होगा, इसको मैं सिंपल टर्म्स में लिख दूं, this is swallowing. Deglutition is swallowing. और बोलने में, बोलने में मतलब आपके शब्दों को जोड़ने में, आर्टिकुलेशन ऑफ स्पीच और वर्ड्स में कौन मदद करता है? आपका टंग। तो देख लिया बकल कैविटी में टीथ के फंक्शंस देख लिए, मास्टिकेशन, च्यूइंग, और कितने डेंटिशन है? 32 टीथ्स। उसके बाद आ गया बकल कैविटी में दूसरा part, that is tongue. Muscular organ है, टेस्ट सेंसेशन करता है, स्पीच के लिए रिस्पॉन्सिबल है, एंड यूनिवर्सल टूथब्रश है।
Now the common passage, अब दिख रहा है यहाँ पर आपको फेरिंग्स मतलब क्या होगा, ये जितना भी आपको कलर्ड पोर्शन दिखाई दे रहा है ना, ये, ये पूरा पूरा ये फेरिंग्स है। फेरिंग्स कॉमन ओपनिंग है, किसमें देखेंगे आगे। See this portion is the pharynx. अब फेरिंग्स किसमें खुल रहा है? It has the common passage for food pipe and wind pipe. देखो यहाँ पर डाइजेस्टिव सिस्टम के लिए भी और रेस्पिरेटरी सिस्टम के लिए भी, दोनों के लिए कॉमन ओपनिंग है फेरिंग्स। अब डाइजेस्टिव में क्या जाएगा? खाना, फूड, और रेस्पिरेटरी में एयर। तो मतलब फेरिंग्स एक हमारा ऐसा पैसेज है जिसके थ्रू दो पाइप निकल रहे हैं। कौन से ट्यूब्स? एक इसोफेगस और एक ट्रैकिया। अब इस चैप्टर में तो हमको सिर्फ इसोफेगस के बारे में बात करना है, नेक्स्ट सेशंस में हम लोग बात करने वाले हैं रेस्पिरेटरी सिस्टम की। नाउ इसोफेगस दिख रहा है यहाँ पर, मस्कुलर ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर, एक लंबा सा ट्यूब है, लगभग इसकी लेंथ होती है 25 centimetres. Oesophagus long thin narrow tube, it extends posteriorly. Posterior समझते हो? अरे आगे ये जो दिख रहा है ना, ये तो ट्रैकिया है, इसके पीछे होता है oesophagus. Posteriorly through the neck, thorax and diaphragm, मतलब यहाँ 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 से एब्डोमिनल कैविटी में जाता है आपका इसोफेगस। ये गया इसोफेगस। क्या करेगा ये? It mainly transfer the food material from mouth to stomach. ले जाने वाला भी तो कोई होना चाहिए, कहाँ से कहाँ तक? ये यहाँ से तो यहाँ स्टमक तक। तो बेचारा ये क्या हो गया अपना passage. Food moves through the esophagus due to rhythmic contraction and longitudinal and circular muscles. ये इंपॉर्टेंट डेफिनेशन है, पेरिस्टालसिस पूछा जा सकता है एग्जाम्स में। पेरिस्टालसिस क्या है? देखो यहाँ पर important contraction relaxation, contraction relaxation, इस तरीके से आपका खाना नीचे जाता है। This is peristalsis. क्यों? क्योंकि इसोफेगस की जो मसल्स है वो कॉन्ट्रैक्ट रिलैक्स कॉन्ट्रैक्ट रिलैक्स होती है, और फिर passage for food transfer. Mucus is also secreted. Mucus क्या होता है? स्टिकी सा सब्सटेंस है, ताकि अरे भाई आप कितनी हार्ड चीजें खाते हो अंदर तो फ्रिक्शन ना हो, टू अवॉइड फ्रिक्शन और लुब्रिकेशन प्रोवाइड करने के लिए mucus is secreted.
ये देखो, it is the actual diagram, it is the actual real diagram peristalsis occurring in the oesophagus. किस तरीके से पेरिस्टालसिस की मदद से खाना अंदर जा रहा है। ये देखो, ये ऑपरेशन से ईसोफेगस निकाल के भी बताया गया है। ये डायग्राम्स बिल्कुल रियल है ताकि आपको समझने में ज्यादा आसानी हो। चलें आगे। Now the stomach. The stomach is a wide J shaped distensible bag like structure. अब ये इतना टफ वर्ड क्यों ले आए मैम आप? सुने, डिस्टेंसिबल मतलब समझते हो, जिसकी कैपेसिटी कम ज्यादा हो सकती है। Located in the upper left portion of the abdominal cavity. Abdominal cavity के ऊपर की तरफ और लेफ्ट साइड में। देखिए, J shaped structure और located in the abdominal cavity, लगभग लगभग 25 टू 30 सेंटीमीटर्स। अब स्टमक के बाद आ जाता है आपका स्मॉल इंटेस्टाइन। स्टमक का काम हमने क्या देखा भैया, स्टोरेज ऑफ फूड मटेरियल, मतलब फूड पार्टिकल्स को टेम्पररी स्टोर करता है और क्रशिंग ग्राइंडिंग भी करेगा। ये सब अपन देखेंगे फिजियोलॉजी ऑफ डाइजेशन। अभी सिर्फ हम लोग डिस्कस कर रहे हैं पार्ट्स, ताकि आपको समझ में आ जाए माउथ से एनस के बीच में क्या-क्या चीजें हैं। स्मॉल इंटेस्टाइन के बारे में क्या-क्या है। It is a compactly coiled structure within the abdominal cavity, बहुत ज्यादा कॉम्पैक्टली अरेंज्ड है। Small intestine is the longest part of alimentary canal. अच्छा, तो फिर ऐसा क्यों बोला स्मॉलेस्ट? स्मॉल इंटेस्टाइन नाम क्यों दिया? Small intestine is the longest part, सबसे लंबा पार्ट है, लगभग लगभग मान ले 6.25 मीटर्स। लेकिन छोटा नाम क्यों दिया? Because it is narrow, diameter पतला है, इसीलिए स्मॉल इंटेस्टाइन बोला गया। लेंथ वाइज तो लंबी है but diameter wise it is narrow. अब इस स्मॉल इंटेस्टाइन की बात करें तो इसके तीन पार्ट है, ड्यूोडेनम, इलियम, जेजुनम। मतलब अगर सीक्वेंस वाइज देखें तो पहले duodenum, then jejunum and then ileum. Ileum is the last terminal portion, सबसे लास्ट में कौन आता है? इलियम। ठीक है, सबसे पहले ड्यूोडेनम एंड then jejunum और देन इलियम। देखो अब स्मॉल इंटेस्टाइन के बाद आ जाएगी लार्ज इंटेस्टाइन। लार्ज इंटेस्टाइन को लार्ज क्यों बोला? डायमीटर वाइज ठीक है, मोटी है। एक क्वेश्चन आता है आपकी बोर्ड एग्जाम्स में, why alimentary canal in herbivores is longer. देखा होगा जिन बच्चों ने अच्छी सी तैयारी कर रहे हैं, सैंपल पेपर सॉल्व कर रहे हैं, so why alimentary canal in herbivores is longer. क्यों? बिकॉज हर्बीवोर्स की डाइट अगर देखें हम लोग तो वो कैसा खाना खाते हैं बेटा?
हर्बीवोर्स की अगर मैं बात करूं तो herbivores feed on cellulose rich diet. तो जब भी खाना सेल्यूलोज रिच होगा तो डाइजेशन के लिए थोड़ा सा ज़्यादा समय लगेगा और इसलिए herbivore animals have longer alimentary canal. और स्पेसिफिक एक छोटा सा ऑर्गन भी हम यहाँ पर पढ़ने वाले हैं जो है तो वेस्टिजियल हमारे अंदर, हमारे एंसेस्टर्स में जरूर काम करता था, देखेंगे आगे। सो हर्बीवोर वाला क्वेश्चन कोई गलत करके नहीं आएगा exam. Now the large intestine. Large intestine में हमको दिख रहा है it consist of first part caecum, then colon. अब बेटा कोलोन अलग-अलग पार्ट्स के हैं, डिविजिबल है इसमें। आप सिर्फ अभी टेंथ स्टैंडर्ड के हिसाब से सिर्फ कोलोन याद रखो ना तो ही बहुत अच्छा है। सो, बट जिन बच्चों को ज़्यादा इंटरेस्ट होता है थोड़ा सा बायोलॉजी में, उनके लिए मैंने ये स्लाइड पूरी बनाई है। So caecum, colon, then rectum और फिर ओपनिंग है एनस। अब इसकी लेंथ कितनी है? लगभग 1.5 मीटर्स, लेकिन लार्ज क्यों बोला मैंने अभी बताया था आपको, because it is wider in diameter. अब इसमें एक चीज होती है, ये जो सिंगल सीकम है, सीकम में क्या होगा, it host small organism, symbiotic, मतलब ऐसे ऑर्गेनिजम्स को रखता है जो कहीं ना कहीं हमारे डाइजेशन में हेल्पफुल है। देन एक छोटा सा फिंगर लाइक प्रोजेक्शन मिलेगा, वर्मीफॉर्म अपेंडिक्स। ये जो सीकम के पास में दिख रहा है आपको, ये this is a finger like projection और इसे बोला जाता है क्या, वर्मीफॉर्म अपेंडिक्स। हमारे अंदर वेस्टिजियल है, मतलब प्राइमरी फंक्शन जो इसका सेल्यूलोज डाइजेशन का है वो नहीं कर रहा, बाकी जो हमारे एंसेस्टर्स थे ना इसमें ये बहुत अच्छे से काम करता था। अब आगे चलते हैं। What is the function of rectum? It holds the undigested fecal material. लिखा है ना वहां पर, अनडाइजेस्टेड फीकल मटेरियल्स को रखता है कब, ताकि जब तक एक सिग्नल ना आ जाए और वॉलेंट्री डिस्चार्ज ना हो सके। तो there is no significant digestive activity large intestine. अभी जो लार्ज इंटेस्टाइन की बात की थी ना, तो एज सच डाइजेशन नहीं होता स्पेसिफिकली, बस उसमें से बहुत सारी चीजें जैसे वाटर हो गया, कुछ ड्रग्स हो गई, एब्जॉर्ब होती है, वो हम देखेंगे फिजियोलॉजी में। नाउ जैसे ही हमने बात करी थी इस रेक्टम की, तो रेक्टम का अपन ने फंक्शन देख लिया, temporary storage for undigested faecal material, ताकि उसको बॉडी से बाहर निकाला जा सके।
Rectum opens to outside through anus. ये स्फिंक्टर लगा होता है, देखो ये स्फिंक्टर का काम क्या है बेटा? स्फिंक्टर क्या करता है ताकि जो फीकल मटेरियल है ना वो बैकफ्लो ना हो जाए, फिर से रिवर्स ना चले जाए, उल्टा ना जाए, तो ये स्फिंक्टर लगा होता है। जैसे हार्ट में वाल्व्स होते हैं ना, वैसे ये स्फिंक्टर है ताकि एक डायरेक्शन में ही फीकल मटेरियल डिस्चार्ज हो। और discharging of faecal material is known as defecation. Faecal material को बॉडी से बाहर निकालो। Now the associated digestive glands. अब पूरा एलिमेंट्री कैनाल पढ़ लिया पहली स्लाइड में, देखना जिनको याद नहीं आ रहा है, मैंने पहली स्लाइड में बताया था कि आप HUMAN DIGESTIVE SYSTEM में दो चीजें पढ़ने वाले हैं, एक एलिमेंट्री कैनाल जो हम पढ़ चुके हैं, अब पढ़ेंगे हम ग्लैंड्स, एसोसिएटेड डाइजेस्टिव ग्लैंड्स। पहला है सलाइवरी ग्लैंड्स, कितने होंगे? 3 पेयर्स। जो थोड़े से ओलंपियाड्स पे फोकस करने वाले बच्चे हैं थोड़ा सा ज्यादा ध्यान दें। ये पैरोटिड ग्लैंड है नियर ईयर, सब मैंडिबुलर ग्लैंड है कहाँ पर? जॉ बोन के नीचे, और सबलिंगुअल मतलब बिलो टंग, टंग के नीचे। तो ये 3 pairs of salivary glands. Now अब जैसे ही हमने बात करी इनकी लोकेशंस के साथ साथ हमको एक और चीज समझ में आती है कि ये लोकेटेड है आउटसाइड द बकल कैविटी, लेकिन इनकी ओपनिंग खुलती है कहाँ पर? बकल कैविटी के अंदर। तो इसमें मेनली जो हमारा सबसे मास्टर है वो है पैरोटिड, क्योंकि ये करता है maximum saliva secretion. Maximum saliva secretion कौन करेगा? पैरोटिड। ये, ये सब भी सलाइवा निकालते हैं बट मैक्सिमम कंटेंट पैरोटिड से निकलता है। Now liver, liver is situated in the right side of your abdominal cavity. Right side में situated है। बहुत सुंदर सा डायग्राम बनाया है आपके लिए। This is liver, और लिवर देखो ये नीचे पीछे आ गया stomach. Now this is gall bladder और दिस इज पेनक्रियाज। एक सब कुछ एसोसिएशन दिखा दिया है आपको। लिवर का काम क्या है मेनली? एक तो सबसे बिजिएस्ट ऑर्गन है। अगर मैं बात करूँ ना लिवर की, तो लिवर के लिए एक टर्म यूज करते हैं हम लोग, it is the busiest organ, क्योंकि कुछ ना कुछ तो चलता रहता है। अब मेन जो अभी आपको याद करना है वो क्या है? It secretes bile. Bile का प्रोडक्शन होगा। बाइल का इंपॉर्टेंस कहाँ पर है? फैट का डाइजेशन बिना बाइल के पॉसिबल ही नहीं है। So bile is involved in emulsification of fat, मतलब जो फैट्स है ना उसको छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ेगा, उसके बाद आपका डाइजेशन चालू होगा फैट्स का। तो अब एल्कलाइन नेचर भी मेंटेन रखता है और साथ में it stores excess glucose in the form of glycogen.
बहुत सारे विटामिन्स भी स्टोर करता है, डिटॉक्सिफिकेशन करता है, बॉडी में जो टॉक्सिन्स प्रोड्यूस हो गए उसको लेस हार्मफुल में कन्वर्ट करता है। तो हमारे लिवर का काम तो बहुत सारा है, लेकिन अभी आपके लिए इतना जरूरी है। नाउ पैनक्रियाज। अब pancreas the last digestive gland. Pancreas is the second largest gland in the human body और ये मिक्स्ड है, कंपाउंड ग्लैंड है। क्यों? देखो अभी इस बार तो आपको CBSE ने कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन चैप्टर से बहुत सारी चीजें ओमिट करवा दी है, अदरवाइज हम वहां पर पढ़ते हैं पेनक्रियाज के function, insulin production, glucagon production, लेकिन अब यहाँ पर सिर्फ पढ़ेंगे पेनक्रियाटिक जूस कैसे बनता है, मतलब डाइजेस्टिव जूसेस का सिक्रीशन कैसे होता है। तो पेनक्रियाज कहाँ पर है? It is situated between the limbs of U shape duodenum. Duodenum बनाया था ना अभी, देखा ना लिवर के साथ हमने, तो ड्यूडेनम के लिम्स में प्रेजेंट है पेनक्रियाज। अब करेगा क्या, देखते हैं। पेनक्रियाटिक जूस सिक्रीट करेगा और वो पेनक्रियाटिक जूस का काम है डाइजेशन में अल्कलाइन एनवायरनमेंट रखना। इंटेस्टाइन में बहुत सारे ऐसे एंजाइम्स भी सिक्रीट करेगा जो हम नेक्स्ट लेक्चर में बिल्कुल आपके सामने लाने वाले हैं, physiology of digestion. So this is the pancreas which is important in digestion. Exocrine और एंडोक्राइन दोनों फंक्शन है, इसलिए हमने इसको मिक्स्ड ग्लैंड बोला। नाउ तो ये बहुत ही जल्दी से फटाफट हमने देख लिया माउथ से लेके एनस तक के सारे पार्ट्स आपके रिकैप के लिए, बिकॉज टेक्स्ट बुक में थोड़ा सा जम्बल्ड फॉर्म में दिया है तो हमने अरेंज करके आपके लिए लाए हैं। इसके पहले के वीडियोस आप देख सकते हैं ऑन ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन, फोटोसिंथेसिस, उससे एक्सपेरिमेंट्स जो दिए हुए हैं वो, और साथ में हेटेरोट्रॉफिक न्यूट्रिशन के टाइप्स। इसके नेक्स्ट मैं वीडियो आपके सामने लेके आने वाली हूँ regarding physiology of digestion. So please बच्चा लोग ये बहुत ध्यान से देख लें lecture, and thank you so much.